हालो दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं आपको लेके जारी हूँ, कैनेडास बिकेस्ट एग्जिबिशन, सी एन्नी, चले चलते हूँ C&E की खास बात यह है कि it is entertainment for all age of people, आपको दिखाते हूँ कैसे C&E में बच्चों के लिए kids area है, farm है, aquarium है और rights है, exhibition hall है जहां सारे बर्ड के लोग आखे उनकी country के stall रखते हैं, उनकी country की खासियत दिखाते हैं And there is food too, indoor food court है, outdoor food trucks है, and you can taste all the cuisines here Her game खेलने के लिए आपको payment करना पड़ता है, entry ticket में ये included नहीं है, it was really fun for the kids Games अब खेलने के बाद हम गए rides देखने के लिए, वहां के लिए भी आपको tokens लेने पड़ते हैं Each ride के लिए आपको 6 tokens देने पड़ते हैं ये sky wheel ride आप देख रहे हो, it is very relaxing, उपर से, सारा exhibition आप देख सकते हो, it is a really good view up there यहां पे side में आप देख सकते हो, बहुत सारे stalls है, it was really fun to see different things here आरना ने ये bumping car ride try किया, it was really fun for them, आप यहां देख सकते हो ये slide मुझे बहुत अच्छा लगा और फिर हमने try किया Niagara Falls ride, that was really fun ये देखिये हम लाइन पे खड़े हो है, it was a long line, ऐसा बोट जैसा है, उसमें बैटना है and there are two falls, एक छोटा फॉल है, एक बड़ा फॉल है, वहां से अपकी बोट चलती है and it was really fun, और थोड़ा वेट भी होके हम लोग, but the temperature was really good so we just enjoy this ride and this was the best ride हमें लगा इस पूरे एक्जिबिशन में ये देखिये, ये कितना सुंदर है, अंदर देखिये, आपको में दिखाते हूँ, it's really beautiful यहां आप exotic drinks order कर सकते हो, और आराम से बेट के enjoy कर सकते हो, we enjoyed a lot here और आप यहां देख सकते हो, लोग बैटे हो हैं, फूर्टोस ले रहे हैं, it was really good here इस एक्जिबिशन में हमने एक special चीज देखिये, ये देखिये, ये frozen desert है ये liquid nitrogen से बनाते हैं, और फिर हमें खाने के लिए देते हैं, और ये देखिये, खाने के बाद, इसको खाने के बाद क्या होता है, आपको दिखाती हूँ, it is really fun and आप यहां देख सकती हो, क्यों मैं fun बोल रहे हूँ अब में लिकी जाती हूँ, आपको aquarium, छोटा aquarium जैसा बनाया है, बच्चों के लिए, with flowers, कितना सुंदर बनाया है, देखिये, it was really beautiful फिर हम गए farm, यहां farm animals को रखा है, it is good for the kids यहां पर live performance होते ही रहते हैं, यहां आप देख सकते हो इस exhibition में dog show भी है, and that is the main attraction for the kids, बोल सकते हैं क्यूंकि मेरी बेटी ने बहुत enjoy किया यह dog show यह है indoor food court, यहां पर आपको सारी cuisins मिल जाएंगे, that was really good, यहां आप देख सकते हो यहां पर एक funny mirror रखा हुआ था, यहां देख सकते हो, हम कैसे दिखते हैं, इसके सामने कड़े होके, it was really fun for the kids here यह है exhibition hall, यहां पर आपको बहुत सारे stalls मिलेंगे, सारे country के लोगा के, उन्होंने अपने country की खासियत यहां दिखाई है, that was really fun to explore all these new things, आप यहां देख सकते हो के लुट में आपको बहां देख सकते हो आज का ये व्लॉग में यहीं एंड करती हूँ मिलते हैं मेरे नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए बाई टेक केर